कहते हैं मूर्ख को जवाब मत दो, ज्ञान को ठुकराओ मत, अच्छे को जाने मत दो, बुरे को अपनाओ मत। नमस्कार दोस्तों, आज फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम आप सबके लिए एक बहुत ही बढ़िया वीडियो लेकर के आए हैं जो कि पेपर प्लेट से जुड़ी संपूर्ण ज्ञान आपको देगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और हाँ, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जिससे कि हम लोग का हौसला बढ़े और हम इसी तरह का आपके लिए हर रोज़ नया नया वीडियो लाते रहें ताकि आपका परेशानी दूर हो। तो आइए चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज जो मैं जानकारी आप लोग को देने वाला हूँ वो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। तो अगर यदि आप पेपर प्लेट का बिजनेस करते हैं या करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आपके लिए वीडियो बहुत ज़रूरी है देखना। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, अगर ज़रा भी स्किप किए तो बाद में आपको परेशानी बहुत हो सकती है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको वो सारी जानकारी देना चाहता हूं जिससे कि आप लोग वंचित ना रहें और कहीं भी आपको किसी से कोई कोई चीज़ को पूछने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि पेपर प्लेट में बहुत तरह की बातें होती है और मैं इस इस बिज़नेस को कर रखा हूँ और कर रहा हूँ, इसलिए मैं अपने एक्सपीरियंस आप लोग से शेयर कर रहा हूँ। तो ये बिज़नेस जो है पेपर प्लेट का बिज़नेस को मैं 10 भाग में बांटा हूँ और आज दसों पॉइंट्स को आपको मैं क्लियर करने वाला हूँ कि ताकि आपको आगे चल के कोई दिक्कत परेशानी ना हो और आप आराम से बेफिक्र होके इस बिज़नेस को करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहला नंबर पे आता है कि मशीन कौन सा लें, हाइड्रोलिक मशीन लें या क्रैंक वाली मशीन लें। दूसरा नंबर पे आता है डाई कौन कौन सा ले। तीसरे नंबर पे आता है इन्वेस्टमेंट, मशीन लगाने के लिए कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा। चौथे नंबर पे आता है स्पेस, मशीन को लगाने के लिए कितना स्पेस की ज़रूरत पड़ेगी, कितने जगह की ज़रूरत पड़ेगी। पाँचवें नंबर पे आता है बिजली। दोस्तों छठे नंबर पे आता है रॉ मटेरियल, कि रॉ मटेरियल हम कहाँ से लें। सातवें नंबर पे आता है प्रोडक्शन, प्रोडक्शन कितना होना चाहिए, किस प्रकार से होना चाहिए। आठवें नंबर पे आता है मार्केटिंग, जो कि सबसे बहुत अहम भूमिका निभाती है मार्केटिंग, क्योंकि बिजनेस को करना और बिजनेस करना और बिजनेस करते रहना दोनों में बहुत फ़र्क होता है। नौवें नंबर पे जो आता है हमारा टेक्निकल सपोर्ट, कि टेक्निकल सपोर्ट आपको क्या चाहिए, कितना चाहिए।
और दसवें नंबर पे आता है जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, लाइसेंस, कि इस बिज़नेस को करने के लिए हमें कौन सा लाइसेंस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो लास्ट में आपको सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको मैं बताऊंगा, तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों आइए हम इन दसों पॉइंट को विस्तार से समझते हैं। तो पहला नंबर पे है मशीन कौन सा लें। दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम काम कर रहे हैं, आप नए हैं इस लाइन में, तो हम आप हमारे तरफ से जो सजेशन होगा आपके लिए कि आप मशीन क्रेंक वाला ही लें, हाइड्रोलिक ना लें। और क्रेंक वाले में भी लें तो सिंगल डाई लें, डबल डाई नहीं लें, क्योंकि डबल डाई में बहुत परेशानी होती है। आप नया नया लोगों के बस की बात नहीं है डबल डाई चला पाना, बहुत दिक्कत होता है। तो इसलिए आप सिंगल ही लें और क्रेंक वाला ही लें। हाइड्रोलिक में भी परेशानी है, इसलिए आप सिंपल काम स्टार्ट करें ताकि आपको कोई परेशानी ना हो और आप आराम से उस काम को कर सकें और अपने बिजनेस को चला सकें। दूसरा पॉइंट आता है डाई कौन-कौन सा लें। तो डाई आपको लेने से पहले, इस बिज़नेस को स्टार्ट करने से पहले आपको कम से कम पाँच से सात दिन अपने मार्केट, जो आपका नज़दीकी मार्केट है, उसमें आपको पहले घूमना चाहिए और वहाँ से आपको हर वो एक सैंपल कलेक्ट करना है, मार्केट से जा कर के उठाना है कि आपके मार्केट में कौन-कौन सा आइटम खाने पीने वाला चल रहा है। जैसे आजकल जितना भी जो, जो चल रहा है, एक तो चाउमीन में यूज होता है ये प्लेट, गोलगप्पे में यूज होता है ये प्लेट, बर्गर, नाश्ता प्लेट, तो इन सब जगह पे आप जा जाके कम से कम एक एक पीस आप सैंपल उठा लें वहाँ से कि गोलगप्पे में कौन सा चल रहा है, नाश्ता प्लेट में कौन सा चल रहा है, चाउमीन में क्या चल रहा है, बर्गर में क्या चल रहा है, थाली क्या चल रहा है, बारह इंच है, तेरह इंच है, चौदह इंच है, अपने मार्केट के हिसाब से। उसके बाद आप डाई लें, क्योंकि जो डीलर होते हैं, मशीन जो बेचते हैं, वो सारा डाई आपको चेप देंगे और आपका इन्वेस्ट ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए आप अपने पहले मार्केट में घूम फिर के समझ लीजिए, उसके बाद ही आप डाई को लीजिए, परचेस कीजिए कि कौन सा डाई हमारा मार्केट में ज़्यादा चल रहा है। उनके भरोसे रहिएगा, डीलर के भरोसे, तो आप परेशान हो जाइएगा, बर्बाद हो जाइएगा। तीसरा पॉइंट जो आता है हमारा इन्वेस्टमेंट। सबसे अहम बात है, ज़रूरी है ये जानना कि इस बिज़नेस को करने के लिए हमें इन्वेस्ट कितना करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं बता दूं आप लोगों को कि इन्वेस्ट इसमें अगर यदि आप कहीं से भी मशीन लेते हैं तो ये मशीन आपको चालीस हज़ार का भी मिल जाएगा, पचास हज़ार का भी मिल जाएगा। मशीन मशीन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप हैवी ले रहे हैं या फिर लो ले रहे हैं।
क्योंकि मशीन आप नॉर्मल भी लेते तो आपको उतना ही काम करेगा, हेवी लेंगे तो उतना ही काम करेगा। तो हमारा सजेशन ये है कि आप स्टार्टिंग करें, अगर स्टार्टिंग के लिए लेते हैं तो चालीस से पैंतालीस हज़ार में मशीन आपको मिल जाएगी। बात रही डाई की, तो डाई आप अपने हिसाब से जैसे मैं बताया आपको उस हिसाब से अगर लेते हैं तो दस बारह हज़ार में आपको डाई अरेंज हो जाएगा। तो यानी कि पैंतालीस हज़ार मशीन का और दस ये पचपन, पचपन से साठ हज़ार में आपका ये Business start हो जाएगा मशीन डाई के लिए। पचपन साठ हज़ार लगाएंगे आप तो आपका ये काम चालू हो जाएगा। चौथा है रॉ मटेरियल, कि रॉ मटेरियल हम कितना से लें। दोस्तों ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास कितना पूंजी है इन्वेस्ट रॉ मटेरियल के लिए। आप पाँच हज़ार का भी ले सकते हैं, दस हज़ार का भी ले सकते हैं, अपने हिसाब से आप रॉ मटेरियल उठा सकते हैं। छठा जो है बिजली, कि इस मशीन में बिजली कितनी यूज होती है। तो दोस्तों ये मैं बता दूं कि इसमें हाफ एच पी से लेकर के एच एक एच पी तक का मोटर होता है, 200 से 400 वोल्ट का हीटर होता है। अगर आप सिंपल डाई चला रहे हैं तो जैसे दोना प्लेट का, क्योंकि थाली में ज़्यादा बिल उठाता है, थाली में हीटर एक्स्ट्रा होता है, उसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो बना दूंगा कि थाली में कौन सा आपको हीटर लगाना चाहिए, तो उसमें ज़्यादा बिल उठाता है। नॉर्मल प्लेट में जो आप चलाते हैं तो आपको बिजली जो है एक घंटे पे एक यूनिट उठाती है। तो यानी कि अगर यदि आप दस से आठ से दस घंटा चलाते हैं मशीन को तो आपको आठ से दस यूनिट बिजली इसमें लगेगी। सातवां पॉइंट जो आता है हमारा वो है प्रोडक्शन, कि प्रोडक्शन कितना करे तो हमारा काम सही से चल सकता है, हमारा बिजनेस आगे बढ़ सकता है। तो दोस्तों जब मशीन आती है कंपनी से तो उसमें एक हज़ार से बारह सौ का प्रोडक्शन की हिसाब से मशीन बन के आती है, लेकिन आपको उसको चलाना है तो कम से कम अट्ठारह सौ से दो हज़ार के घंटा पे चलाना है। उसके लिए हम पीछे वीडियो बना रखे हैं, आप जा कर के देख सकते हैं उस वीडियो को कि मशीन का स्पीड कैसे बढ़ाएं। स्पीड बढ़ा के चलाने से आपको दो चीज़ का फ़ायदा होगा, एक तो कि आपका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, दूसरा आपका लेबर बिजली कम लगेगा, क्योंकि स्पीड कम हो या ज़्यादा हो बिजली उतना ही लगना है, लेबर उतना ही लगना है। प्रोडक्शन अच्छा होगा तो आपका इनकम अच्छा होगा। आठवां है मार्केटिंग। सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरी बात यही है मार्केट करना, क्योंकि मशीन लगाना और चलाना बड़ी बात नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि मार्केट को हमें कैसे हैंडल करना है, मार्केट को कैसे हमें अपने अंडर में लाना है जिससे कि हमारा माल सेल हो।
तो सबसे ज़रूरी है मार्केट। आपको हर रोज़ मार्केट निकलना है, कम से कम रोज़ का दस दुकान में ज़रूर जाना है। दस में से अगर आपको आठ ना करता है, दो दुकान भी आपको हाँ करता है तो आपके लिए बहुत बड़ी बात है, आपका मार्केट अच्छा बन जाएगा। सबसे ज़रूरी चीज़ जो है मार्केट करना और मार्केट को मार्केट को स्ट्रोंग करना, क्योंकि बिजनेस के लिए सबसे बड़ी चीज़ है मार्केट। तो हमारा नौवां पॉइंट है टेक्निकल सपोर्ट। तो जब भी आप मशीन परचेस करते हैं, अपने यहाँ मंगवाते हैं, तो उसके साथ में एक टेक्निकल आपके पास आता है जो कि आपको समझाने के लिए। तो उस वक्त में आपको बहुत ही बारीकी से समझना होता है, बहुत ही गहरे से आपको उसको देखना है कि वो किस चीज़ में क्या कर रहा है, क्योंकि फर्स्ट टाइम जब वो आपके पास आएगा तो आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा, क्योंकि मशीन पे चार्ज लगा के देता है मशीन। अगर आप उस वक्त कोई भी चीज़ को मिस कर गए तो जब वो सेकेंड टाइम में आपके पास आएगा तो आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करेगा। तो इसलिए टेक्निकल जब भी आए तो आपको उस पर बारीकी से ध्यान देना है कि वो क्या सही कर रहा है, क्या गलत कर रहा है और क्या चीज़ हमें सीखना चाहिए उससे। और हमारा दसवां पॉइंट है लाइसेंस, कि इस बिज़नेस को करने के लिए हमें कौन-कौन सा लाइसेंस लेना होगा। तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये बिज़नेस जो है Gharelu business है, तो इसमें कोई भी चीज़ का लाइसेंस नहीं लेना है, हमें कोई भी चीज़ का टेंशन नहीं दिमाग में लेना है कि अगर किसी ने बोल दिया हमें कि बिज़नेस किए हो तो आप जीएसटी लो, टिन नंबर लो, वगैरह वगैरह रजिस्टर कराओ, तो उन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, उसमें पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि उस चीज़ के पीछे पड़ने से पैसा इन्वेस्ट होगा और कुछ नहीं। लाइसेंस बनता है कब? जब आप साल का चालीस लाख से ज़्यादा टर्नओवर कर रहे हैं तब जा कर के बनता है, उससे पहले नहीं होता है ज़रूरत इन सब चीज़ों का। तो इसलिए इन सब चीज़ों का ध्यान अच्छे से रखें और इन सब चीज़ों पे ज़्यादा ना पड़े। अब आप लोग को लग रहा होगा ये कि इसमें प्रॉफिट कितना होगा, तो मैंने बताया था कि सबसे लास्ट में मैं आपको एक ज़रूरी बात बताऊंगा। तो प्रॉफिट इसमें अगर आप सही से बिज़नेस को करते हैं, सही से मार्केट को समझ के बिज़नेस करते हैं तो प्रॉफिट बहुत है। प्रॉफिट इतना है कि आप जो सोच के मशीन ये लगा रहे हैं, जो सोच के बिज़नेस कर रहे हैं, उससे भी ज़्यादा है। क्योंकि मैं आपको यूं ही नहीं बता रहा हूँ, मैं इस बिज़नेस को पिछले आठ साल से करता आ रहा हूँ। और हमारा जब स्टार्ट हम किए थे काम को, तो हम भी आपके जैसे ही एक मशीन से स्टार्ट किए थे और आज मेरे पास में पांच मशीनें हैं प्लेट वाली और एक मशीन है लेमिनेशन वाली, जो कि मैं प्लेट और रॉ मटेरियल दोनों तैयार करता हूँ। तो इसलिए टेंशन नहीं लेना है और बिल्कुल रिलैक्स होकर काम करना है और दिमाग से काम करना है, जब जा कर के आपका बिजनेस आगे अच्छा ग्रोथ करेगा। और अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए और लाइक करके हमारे हौसला को बढ़ाने के लिए।